अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, this is Umar Saleem, welcome to my YouTube channel. और आज का दिन बहुत स्पेशल है क्योंकि आज उस सवाल का जवाब दूंगा जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है आफ्टर कैमरा कि आपकी जो वॉइस क्वालिटी है वो इतनी बेहतर क्यों है, आपके पीछे नॉइज़ क्यों नहीं आती है और आप कौन-कौन से माइक यूज़ करते हैं, हम Video बनाना चाहते हैं तो हम कौन सा माइक यूज़ करें। आपके सभी सवालों के जवाब इस Video में मिलेंगे, तो एंड तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जिस तरह से Video के विजुअल ज़रूरी हैं, इंपॉर्टेंट हैं, उनका अच्छा होना ज़रूरी है, उसी तरह से ऑडियो का भी बहुत क्रिस्प और अच्छा होना उतना ही ज़रूरी है। Video आप जितनी मर्जी हाई रेजोल्यूशन कैमरे से बना लें, उसका वो इम्पैक्ट नहीं आएगा। अगर आपकी वॉइस क्वालिटी कम है तो वो बिल्कुल फारिग हो जाएगा। आपने यूफोन वाली ऐड देखी होगी, वो बुरी आवाज़ वाली।
तेरी मेहरबानी।
तो सबसे पहला सवाल कि आप कौन सा माइक यूज़ करते हैं, कि मैं कौन सा माइक यूज़ करता हूं। तो राइट now मैं दो माइक यूज़ कर रहा हूं इस Video को रिकॉर्ड करने के लिए। एक जो आप देख रहे हैं मेरे सामने है रोड एन टी यू एस बी, जिससे मैं अभी बोल रहा हूं, and at the same time मैं Rode video mic pro plus use कर रहा हूं, जो कि यहां पर मेरे कुछ लगा अभी स्क्रीन में आपको नजर नहीं आ रहा, थोड़ा सा आउट ऑफ फ्रेम है, लेकिन उसको हम as a shotgun mic use करते हैं। एंड जी हाँ, इसका नाम इतना ही लंबा है, Rode video mic pro plus. Right now मैं दो माइक यूज़ कर रहा हूँ, एक तो रोड एन टी यू एस बी और दूसरा Rode video mic pro plus. और अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं ये रोड एन टी यू एस बी में से आ रही है, और अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं ये Rode video mic pro plus में से आ रही है, जो कि यहाँ पर as a shotgun mic मैं यूज़ कर रहा हूँ। अब इसका क्या फ़ायदा है, ये किस लिए इस्तेमाल होता है, और यहाँ पर जो Rode video mic pro plus लगा हुआ है वो किस लिए यूज़ होता है, अभी हम इसको जानें। तो दोस्तों, अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो रोड वायरलेस गो 2 में से आ रही है। ये बहुत ही ज़बरदस्त माइक है और बहुत ही वर्सटाइल माइक है। रोड वायरलेस गो 2 में दो तरह के माइक्स आते हैं, एक जिसके साथ दो ट्रांसमीटर होते हैं और एक रिसीवर होता है जो कि कैमरे के साथ लगता है। अभी इस कैमरे के साथ भी एक अटैच है, और एक रिसीवर जो सॉरी ट्रांसमीटर है वो ये है, और एक ट्रांसमीटर मेरे पास यहाँ पड़ा हुआ है। टोटल ये तीन पीसेस वाला, यानी कि ये एक रोड वायरलेस गो 2 है। अभी इसमें दो पीसेस वाला भी आ रहा है, उसकी उसकी कीमत है फोर्टी थ्री थाउजेंड, और ये जो दो वाला है, सॉरी तीन वाला है, इसकी कीमत है तिरसठ हज़ार, सिक्सटी थ्री थाउजेंड रुपीज़। अगर आपको लग रहा है माइक बहुत महंगा है तो मैं आपको आज सबसे सस्ता माइक बताऊंगा जो कि सबसे रिलायबल भी है और बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। Ladies and gentleman, this is Boya M one, जो कि बहुत पॉपुलर है और हर जगह से दस्तयाब है। आप कहीं से इसको ख़रीद सकते हैं। डिफरेंट प्राइसेस है, पंद्रह सौ से दो हज़ार के करीब इसकी प्राइस है। बहुत ही वर्सटाइल है, इसको आप कैमरे के साथ भी यूज़ कर सकते हैं और इसके साथ साथ आप इसको मोबाइल फ़ोन के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, वेदर इट्स आईफोन या फिर एंड्रॉयड। लेकिन आईफोन के साथ यूज़ करने के लिए आपको ये कनेक्टर, छोटा सा कनेक्टर जिसकी कीमत को पच्चीस सौ से तीन हज़ार के करीब है ओरिजिनल की, ये चाहिए होगा। इसकी आजकल कॉपीज़ भी हैं जो कि गुजारा करती हैं, वो भी ले सकते हैं। अगर आप Video बनाना चाहते हैं इंटरव्यू के लिए तो उसके लिए आपको ये सबसे सस्ता ऑप्शन मिलेगा। ये बोया एम वन जो आपको मैंने दिखाया है ये उसी का कज़न है और इसका मज़ा ये है कि इसके दो जो है ना माइक हैं, ये लगेगा आपके कैमरे में और ये लगेगा आपके जो आपका होस्ट है वो इसको यूज़ करेगा, साथ में आपके गेस्ट को ये लगेगा। काफ़ी लंबी तार आप इजीली इसको यूज़ कर सकते हैं। अंडर वायर करके ये आप वायरिंग कर लीजिएगा खुद ही अंदर से निकाल के, दो जगह पे इजीली लग जाता है। तो ये करीब पैंतीस सौ चार हज़ार के करीब इसकी जो है वो प्राइस है। तो सबसे सस्ता और बेहतरीन ऑप्शन ये आपके पास, अगर आप इंटरव्यूज़ करना चाहते हैं या आपको दो माइक चाहिए, बोया एम वन डी एम ये माइक खरीद सकते हैं जिसके दो आ, माइक आते हैं इसके। दोस्तों ये जो माइक है इसको किसी ज़माने में मैंने इतना यूज़ किया है, इतना यूज़ किया है कि शायद कोई माइक इतना यूज़ ना किया हो। इसकी कीमत करीबन बीस हज़ार के करीब है। ये है ज़ूम का एच एन वन। ये भी बहुत वर्सटाइल माइक है और इसकी मज़े की बात यह कि आप इसको एज अ माइक भी यूज़ कर सकते हैं, ऐसे hello how are you this and that, आप इसको वायरलेसली यूज़ कर सकते हैं। और इसकी जो आवाज़ है वो यहाँ पे सेव होती है माइक्रो यूएसबी में।
क्या?
नहीं।
क्या बोला तूने?
तो आप कुछ भी इसके अंदर रिकॉर्ड करके बाद में अपने कैमरे के साथ सिंक कर सकते हैं। और मज़े की बात यह कि इसके अंदर उन्होंने माइक का ऑप्शन दिया है। आप इसके अंदर ये वाला माइक जो रोड का माइक है, सॉरी ये बोया एम वन का माइक है, आप इसको यहाँ पर लगाकर इसको आप पॉकेट में रख सकते हैं इसको, और इसकी मदद से आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं यहाँ पर लगा के। और ये बहुत वर्सटाइल है, हर किस्म के माइक के साथ अटैच हो जाता है और बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। ऐसे आप रिकॉर्ड करेंगे तब भी अच्छा है, किसी दूसरे एक्सटर्नल माइक के साथ रिकॉर्ड करके इसके अंदर रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तब भी अच्छा है। बहुत ईजी है, जस्ट आपने रेड बटन दबाने से रिकॉर्डिंग शुरू कर देनी है। मैंने अपने बहुत सारी चीज़ें, इनफैक्ट अपना ये जो रोड का माइक है, थोड़ा सा दिखाना ज़रा, ये रोड का Rode video mic pro plus जो है ये भी मैंने इसके साथ यूज़ किया है। इसकी जो पिन है इसमें लगा के सारी रिकॉर्डिंग इसमें करता था और बहुत बेहतर आवाज़ आती है। उसके बाद दोस्तों अगर आप व्लॉगिंग करना चाहते हैं तो ये बोया एम एम वन बहुत अच्छा माइक है, ये सस्ता भी है और इसकी मज़े की बात यह कि इसके साथ भी दो वायर्स आती हैं। एक वायर ये है जो कि कैमरे के साथ अटैच होगी। एक बात नोट कीजिएगा, इसके ऊपर दो रिंग्स हैं, क्या आप देख सकते हैं? थोड़ा सा आगे आ जाओ। ये दो रिंग्स हैं और ये इसका मतलब है कि ये जो है कैमरे के साथ अटैच होने वाली माइक सॉरी वायर है। इसकी भी दो रिंग हैं, दोनों साइड पर दो रिंग हैं, ये कैमरे के साथ अटैच होगा। और अगर आप इसको अपने मोबाइल फ़ोन के साथ अटैच करना चाहते हैं तो आपको इसके साथ एक और केबल मिलती है जो कि बॉक्स के अंदर ही होती है। इसके ऊपर तीन रिंग होते हैं, ये देखिएगा, एक दो और ये तीन रिंग है। ये मोबाइल फ़ोन में जाएगी और ये जो है ना ये उसमें जाएगी, आपका जो ये माइक है उसमें ऐसे कुछ लगेगी और ये फ़ोन में जाएगी। और इसको अटैच करने के लिए अगेन अगर आपने इसको आईफोन के साथ अटैच करना है तो ये कनेक्टर लाजमी है और ये बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है वॉइस क्वालिटी में अगर इसको आईफोन के साथ आप अटैच करते हो। और एक और बात याद रखिएगा कि अगर आप इसको एंड्रॉयड के साथ अटैच करना चाहते हो अगर तो उसकी ये वाली पिन है तो वेल एंड गुड डायरेक्ट जाएगी, वरना आपको एक और कनेक्टर लेना पड़ेगा जो इसके ऊपर लगेगा और आगे से वो सी टाइप जो है ना, आजकल सी टाइप फ़ोन है तो आगे से सी टाइप वाला कनेक्टर आपको लेना पड़ेगा, जिससे आप एंड्रॉयड में इसके थ्रू आवाज़ रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये शॉर्ट गन माइक है, एक तरफ से आवाज़ रिकॉर्ड करता है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। इसकी कीमत है करीब, जब मैंने लिया था तीन हज़ार था, चूँकि डॉलर बढ़ चुका है तो पैंतीस सौ के अराउंड इसकी प्राइस होगी और ये इस रेंज में बहुत अच्छा माइक है। नाजरीन, ये माइक जो कि एक मीटर लंबा है, जस्ट एक मीटर, इसकी कीमत है बारह हज़ार पे और ये मैंने आज से करीब कोई दो से तीन साल पहले लिया था और मे भी अब इसकी प्राइस बढ़ चुकी हो। इसको कहते हैं रोड लैव गो। ये मज़े की बात यह है कि इसकी जो बेस है वो बहुत अच्छी है। इसको भी आप कनेक्ट कर सकते हैं अपने आईफोन के साथ इस कनेक्टर के थ्रू, और सिमिलरली अगर आप इसको सी टाइप एंड्रॉयड के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं तो कनेक्टर आप लेकर इसको अटैच कर सकते हैं। ये भी बहुत वर्सटाइल माइक है। अगर आप चाहते हैं कि अगर आपके पास वो रोड वायरलेस गो है, ये नज़र ना आए, ये बहुत बड़ा लग रहा है, तो आप इसको इसमें लगाकर, ठीक है, इसको मैंने इसके साथ अटैच कर दिया है। अब जो आवाज़ सुन रहे हैं वो डायरेक्ट इसमें से आ रही है, तो ये इस तरह भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आपने मेरी लास्ट अगर टेली प्रॉम्प्टर वाली वीडियो देखी है जिसका लिंक यहाँ पर आ रहा है, उसमें मैंने यही माइक यूज़ किया था इस रोड वायरलेस गो के साथ, तो जो वॉइस क्वालिटी आप उसमें जाकर सुन सकते हैं। एक और बात दोस्तों कि ये मैं कहूँगा दिस इज़ अ शशका। अगर आपके पास एक्स्ट्रा बजट है तो इसको ख़रीदिएगा, वरना इसको लेने की ज़रूरत नहीं है। आप बोया एम वन के साथ भी काम चला सकते हैं, ये भी इतना ही अच्छा रिजल्ट देगा। बस उन्नीस बीस का फ़र्क है, जो टेक्निकल लोग हैं बस उसी को समझेंगे, otherwise this is good enough Boya M one. दोस्तों अब बारी है इस मास्टरपीस की जिसका नाम है ब्लू येटी। ब्लू येटी एक ऐसी कंपनी जो कि पाकिस्तान में रजिस्टर्ड नहीं है, जितने भी माइक आते हैं बाहर से इंपोर्ट होकर आते हैं और इनक्रेडिबल इसकी जो है ना वो साउंड क्वालिटी है। इस अभी जो मेरे पास मॉडल है ये सिंपल है, क्लासिक है। ब्लू येटी इसमें ब्लू येटी एक्स भी आता है, ब्लू येटी नैनो भी आता है और भी काफ़ी ऑप्शंस हैं, लेकिन ये जो क्लासिक है इसमें बहुत ज़्यादा ऑप्शंस हैं। लाइक इसमें आप गेन कम ज़्यादा कर सकते हैं, इसमें पैटर्न है, आप इसको चार पैटर्न में कर सकते हैं कि यहाँ से आवाज़ रिकॉर्ड करे, यहाँ से करे, ओमनी डायरेक्शन करे या वन डायरेक्शन करे। ये बहुत ही वर्सटाइल माइक है और मज़े की बात यह कि आप इसको म्यूट भी कर सकते हैं। ये माइक यूज़ क्यों होता है ये मैं आपको बताता हूँ। This is called condenser mic, ठीक है। अभी जो आपने ये देखा था ये है शॉर्ट गन माइक, ये भी शॉर्ट गन माइक है। और अभी ये जो आप देख रहे हैं रोड का वीडियो माइक प्रो प्लस में भी आपको उतार कर दिखाता हूं। दोस्तों this is called shotgun mic. ये सिर्फ आगे वाली डायरेक्शन से जो है आवाज़ रिकॉर्ड करता है, पीछे से भी करता है थोड़ी सी, लेकिन ज़्यादा ये सामने से आने वाली आवाज़ को रिकॉर्ड करता है। This is condenser mic. ये बहुत सेंसिटिव होता है, लोग आमतौर पर इसको जो वॉइस ओवर्स हैं उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। वॉइस ओवर के लिए एक और मास्टरपीस मेरे पास है, मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों this is Rode NT USB जो कि मैं अपने वॉइस ओवर्स के लिए यूज़ करता हूँ। इसकी कीमत जो है ये करीब आ, तीस हज़ार रुपये के करीब इसकी कीमत है अभी राइट now. मैंने उनतीस का लिया था, इसके आसपास ही अब होगी कीमत। और ये बहुत ही इनक्रेडिबल माइक है। Rode is love, I really love Rode, जिसके भी जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो बहुत अमेजिंग है। तो इसकी जो माइक की जो कीमत है ब्लू येटी की, ये अराउंड उस टाइम तो पैंतीस हज़ार के करीब थी, लेकिन जो कि अभी इंपोर्ट पर पाबंदी लगी है और डॉलर भी ऊपर गया है, तो मे बी ये आपको फोर्टी के अराउंड ये वाला माइक मिले। और ये बहुत ही रेयर है, हर किसी के पास नहीं पड़ा हुआ। ये दोनों आपस में कंपेटिटर हैं। इन दोनों की जो वॉइस क्वालिटी है उसमें बस उन्नीस बीस का फ़र्क है। मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, बस इतना बता दूंगा कि ये रेडीली अवेलेबल है, ये कम अवेलेबल है, लेकिन दोनों आपकी वॉइस ओवर की जो आवश्यकता है उसको पूरा कर देंगे। तो दोस्तों ये थी मेरी mic Collection, और जो कि मैं अपनी डिफरेंट वीडियोस में डिफरेंट पर्पस के लिए इंडोर, आउटडोर, डिफरेंट सिचुएशन में यूज़ करता हूँ। अब सवाल ये है कि आप कौन सा माइक यूज़ करेंगे, आपको कौन सा माइक यूज़ करना चाहिए। तो सबसे पहले ये चीज़ डिपेंड करती है कि आप क्या करना चाहते हैं। अगर आप इंडोर शूट करना चाहते हैं तो मैं कहूँगा कि आप, और बजट में खेलना चाहते हैं, यार इसका ये रोल है बस। अगर आप इंडोर वीडियोस रिकॉर्ड करना चाहते हैं और थोड़ा सा बजट में खेलना चाहते हैं और आप अभी बिल्कुल स्टार्ट कर रहे हैं, कोई अर्निंग नहीं कर रहे, ना ही आपका इतना बजट है, तो बोया एम वन स्टार्ट के लिए बहुत अच्छा है। मैंने डेढ़ दो साल इस बोया एम वन से अपने क्लाइंट्स की और अपनी यूट्यूब की वीडियोस बनाई हैं एंड it's amazing. मतलब इस प्राइस रेंज में ये बहुत अच्छा है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। The only struggle is that इसकी जो वायर है वो बहुत लंबी, अगर आपको आ, वो उसके साथ जूझना पड़ता है। और आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर कैमरे का ऑप्शन है और स्मार्टफोन का है। अगर आप स्मार्टफोन पर रिकॉर्ड करना चाहते हैं उसको नीचे कर दें, अगर कैमरे पे करना चाहते हैं तो ऊपर कर दें। तो ये दोनों तरह से बड़ा बेहतरीन वर्क करता है और स्टार्ट के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप आउटडोर व्लॉगिंग करना चाहते हैं तो ये बोया का एम एम वन माइक आपके लिए बहुत अच्छा होगा। आप इसको माइक को मोबाइल के साथ भी अटैच कर सकते हैं, कैमरे के साथ भी अटैच कर सकते हैं। और अच्छा, मज़े की बात यह कि रोड का भी एक माइक आता है, रोड माइक्रो समथिंग इस तरह का नाम है, रोड माइक्रो I guess. वो भी शॉटगन माइक है, सेम इसी चीज़ की है, बल्कि ये उसकी कॉपी है कह सकते हैं। तो लेकिन दोनों की जो वॉइस क्वालिटी है उस पर बिल्कुल उन्नीस बीस का फ़र्क है, लेकिन जो रेट है उसमें ये तीन गुना जो रोड की जो प्राइस है वो ज़्यादा है। और उसमें एक और आपको बात बताऊं कि इसमें आपको दो केबल्स मिलती हैं, ये दो केबल्स मिलती हैं बोया एम एम वन के साथ, एक जो है वो कैमरे के साथ अटैच होती है, एक मोबाइल के साथ अटैच होती है, जबकि रोड में आपको एक ही मिलती है, ये मोबाइल वाली नहीं मिलती। सो ये भी एक प्लस पॉइंट है। अगर मैं आपको कहूँगा कि अगर आपको कभी शॉटगन की ज़रूरत हो कम लिमिटेड बजट में, तो ये बोया का एम एम वन आउटडोर के लिए बहुत अच्छा है। ये इसको उतारेंगे तो अंदर, वैसे इंडोर आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं इसको नंगा, लेकिन आउटडोर इसको आप ऐसे यूज़ करेंगे बेहतर होगा, क्योंकि ये जो विंड होती है ना, विंड, ये डेड कैट इसको बोलते हैं, विंड को कंट्रोल करता है। अगर आप आउटडोर वीडियोस बनाना चाहते हैं और आपका बजट ज़्यादा है, आप कहते हैं भाई मेरे को बड़ा पैसा, मैं खुला पैसा, मैं इन्वेस्ट करना चाहता हूँ व्लॉगिंग पर या किसी और आउटडोर प्रोडक्ट पर या आ, कोई कमर्शियल प्रोजेक्ट है तो ये माइक बहुत ज़बरदस्त है। ये Rode video mic pro plus है जिसकी कीमत तकरीबन पचास हज़ार के करीब है। और ये जो है ये इसका शॉर्टर वर्जन है, ये भी गुजारा करेगा, लेकिन ये इनक्रेडिबल क्वालिटी आपकी जो है ना वॉइस की वो रिकॉर्ड करता है। इसकी कीमत है पैंतीस सौ और ये है तकरीबन पचास हज़ार के करीब। इसी रेंज में एक और माइक आता है, उसका नाम है Rode NT, I guess Rode NT. आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त माइक है और Rode video mic pro plus का कंपेटिटर है। और अगर ये मैंने Rode video mic pro plus ना लिया होता तो मैं डेफिनेटली ये रोड एंटी जो माइक है ये ज़रूर ख़रीदता, क्योंकि इसके बहुत सारे ऑप्शन हैं। इसमें गेन का ऑप्शन ज़्यादा अच्छा है और भी चीज़ें हैं। लेकिन Rode video mic pro plus का जो सबसे बड़ा एज ये है कि ये माइक की जो बैटरी है ये हंड्रेड आवर्स गुजारती है। मतलब मैं इसको एक दफ़ा चार्ज कर लेता हूँ ना तो मेरे दो तीन महीने आराम से गुजर जाते हैं। लेकिन जो इसका कंपेटिटर है उसकी बैटरी टाइमिंग इतनी अच्छी अच्छी नहीं है, लेकिन उसमें और बहुत सारे ऑप्शन हैं। उसको आप एज अ शॉटगन भी यूज़ कर सकते हैं, उसके अंदर यूएसबी लगा के आप अपने कंप्यूटर के साथ भी अटैच कर सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली मेरे पास है नहीं, वरना आपको मैं करके दिखाता। दोनों में से अगर आपको एक लेना चाहें तो आप ले सकते हैं, दोनों ही बेस्ट ऑप्शन हैं। और लास्ट में हम कंडेंसर माइक की बात करेंगे। जो कंडेंसर माइक हैं ये वॉइस ओवर्स के लिए ज़्यादातर यूज़ होते हैं, इंडोर यूज़ होते हैं, इसको आप आउटडोर यूज़ नहीं कर सकते। तो इसमें ज़रा आपकी आवाज़ की जो बेस है वो भारी आती है, जैसे कि आपको एक सैंपल दिखाता हूँ मैं।
ज़रूरियात ज़िंदगी का घर की दहलीज़ पर मुयस्सर हो जाना किसी नेमत से कम नहीं।
तो अगर आप शायरी करना चाहते हैं, अपना वॉइस ओवर रिकॉर्ड करना चाहते हैं, कुछ ऐसा करना चाहते हैं कि बस अग ला दो, तो ये माइक आपके लिए बेहतरीन होंगे। इसमें रोड एंटी यूएसबी मिनी भी आता है जिसकी कीमत अब बीस हज़ार के करीब है, वो भी एक अच्छा ऑप्शन है, आप वो भी देख सकते हैं। And last but not least, अगर आप चाहते हैं कि आप एक ही माइक लें जो कि आपकी सभी ज़रूरतें पूरी कर दें, और अगर आपके पास बजट भी है तो मैं सबको रेकमेंड करता हूं, सबको रोड वायरलेस गो टू खरीदें। और उसकी वजह यह है कि ये इंडोर और आउटडोर हर जगह इस्तेमाल होता है। ये आपके लैपटॉप के साथ अटैच हो सकता है, ये आपके फ़ोन के साथ अटैच हो सकता है, ये आपके कैमरे के साथ अटैच हो सकता है। ये इंडोर भी वर्क करता है, ये आउटडोर भी वर्क करता है। और आउटडोर के लिए आपको सेपरेट ये विंड प्रोटेक्टर मिलते हैं, डेड कैट मिलती है, जो कि आप इसके ऊपर कुछ यूं लगा सकते हैं। और जैसे कि आप देख सकते हैं अब ये आपकी जो विंड की जो नॉइस है उसको भी प्रोटेक्ट करेगा। तो इंडोर आउटडोर बेहतरीन है। और इसके साथ में आपको ये भी मिलता है जिसको आप अटैच कर सकते हैं इसके साथ कुछ इस तरह से, और ये इसके ऊपर ये विंड प्रोटेक्टर आएगा और ये आप इंटरव्यू भी कर सकते हैं, और ये भी बहुत एक अच्छा ऑप्शन है। सो I would say अगर आपके पास बजट है तो आप एक ही माइक लेना चाहते हैं सबके लिए, तो वो आप रोड वायरलेस गो टू खरीदें। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई। अगर आपको पसंद आई तो इसको लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और मजीद ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।